वाट्सुप गाइड इस दिए रोव एक्सेरान बाक विडियो गाइज फाइडली वीडियो आ चुकी है मुठल बाजो के लिए आप लोगों की इतने सारे डीम साहे थे हाउ तु स्टोप मास्रबिशन एडिक्शन तो फाइली वाइड मास्रबिशन एडिक्शन जिसको है वीडियो गाइड तक देखे खतम हो जाएगी अगर खतम नहीं की तो बहुत सारे साइड इफेक्ट होगे जिसे आपका स्पर्म काउंट होगा जिसे आपकी सेक्स लाइफ हो जाएगी जिसे आगे जाके आपका इरेक्शन कमजोर होगा टेस्टोशन लेवल कम होएगा बहुत जारे दिक्कते आ जाएगी तो भाई वीडियो को एंड तक देख लेना जो भी मुठल बाज या जिसको भी मास्रबिशन एडिक्शन हो चुकी है जो अपने रॉक्ट को हिलाए जारा हिलाए जारा हिलाए जारा है उसका सारा फ्यूल खतम करे जारा है जो लोग एडिक्ट है इस चीज से कैसे छोड़े इस चीज को उससे पहले अपने भाई का चैनल सब्सक्राइब करो लाल का बटन है सांड बन जो तोड़ दो सब्सक्राइब होना चाहिए और जाधा DM's आये थे, masturbation पे video बनाओ, like जबरू करना, Instagram पे follow कर लेना, description में लिंक है, आपके भाई का ये account है, रोईके दरे fitness के नाम से, Instagram पे follow करो, description में लिंक है, start करते है, how to stop masturbation addiction, सबसे पहली चीज़ भाई, masturbation addiction में और normal masturbation में बहुत फरक होता है, normal masturbation में अगर एक इंसा, normally एक दो बार, ठीक है, masturbation करता रहता है, तो अगर आपको, आपका रोकिट दिया, तो भाई, हिलाने के लिए भी दिया होगा, ठीक है, तो वो normal चीज़ है, वो normal प्रोसेस है, उनको कोई दिक्कत नहीं होने वाली आके जाके, अगर उनके, कोई और चीजों की वज़े से दिक्कत जाए, वो बात अलगे है, जैसे भाई, वो बहुत जादा smoking करते है, बहुत जादा alcohol लेते है, उनकी डाइट अची नहीं है, तो आगे जाके भाई, उनका टेस्ट्रोस्ट्रोस्न लेवल कम हो सकता है, उसका भी बता मुँआ कि क्या करो, आपका स्पम कांट कम होता है, आप अगर आप मास्टरबिशन करते हो, तो पहले चीज़ इंसान के दिमाग में क्या आती है, जो लोग जम जाते है, खासकर भाई यार बोडी नी बनेगी है, आज तो मास्टरबिशन कर लिए, भाई यार क्या करो यार, इसी से अडिक्टोट रुका हूँ, छोड़ना भी चाह इतना हो चुका हूँ, मुठ मार मारके मुठ बन चुका हूँ, ठीक है, भाई, मैंटली तो इफेक्ट पड़ेगा, पट फीजिकली क्या इफेक्ट पड़ेगा, आपके लिए वो जाना बहुत जरूरी है, सबसे पहली चीज, खासकर जो जिम जाते हैं उन लोगों के लिए कभी भी जिन लोगों ने अपना जिम जाने से पहले masturbation किया है, उनको पता है, उनकी बोडी में इतना धीला पना जाता है, भाई, आज तो जिम नहीं होगी, भाई, मैं जिम नहीं कर सकता, आज विल मैंने मुठ बज आ मुठ बज आ है, तो भाई, क्यों कर रहे हो जब आप जाके आपको बहुत सारी दिक्कत हो सकती है तीसरी चीज़ क्या होती है erection कमजोर हो जाता है अगर आप जादा कोई चीज़ कर रहे हो masturbation तपादप तपादप करते जा रहे हो क्या होगा भाई वो tightness है जो ऐसे की जंगा ऐसे हो जाएगा आपका testosterone level कम होता है जो लोग ये सोचते हैं कि भाई कुछ नहीं होगा तो भाई जो लोग जादा masturbation करते हैं उनको पता है कि भाई उनकी body बनाना तो बहुत दूर की बात उनका normal चरना फिर नहीं मुश्किल हो जाता है उनके पैरों में दर्द होता है काफ में दर्द होता है कहीं आने जाने में ठक जाते है ये क्यों ज्यादा masturbation की वाज़े से normal masturbation ठीक है चलेगा कभी एक बार कर लिया आपने कभी दो बार कर लिया फिर gap दे दिया फिर एक दो बार कर लिया ये normal चीज है अगर आप लगाता करे जा रहे हैं तो भाई देखो टेस्टोस्ट्रोन सेक्स लाइफ इरेक्शन आपका आप mentally कमजोर हो जाओगे आप physically कमजोर हो जाओगे body नहीं बनेगी आगे जाके बहुत सारी दिक्कते हो सकती है क्यों? क्यों कर रहे हो यापी? तो भाई इसको कैसे छोड़े? ठीक है अब बात करते है how to stop masturbation addiction सबसे पहली चीज आपको क्या करनी है work out करना स्टार्ट करो कम से कम दिन में एक से दो घंटा जब आप जिम जाओगे बड़ी आप body बनाओगे तो आपके दिमाग में एक चीज घुसेगी कि भाई अब मेरे को body बनानी है तो मेरे को इस addiction को छोड़ना पड़ेगा आप अपने आप बोलोगे कि यार अब body बना रहा हूँ यार क्या करूँ आप body building के addiction करो ना यार body बनाओ बढ़िया fitter रहो बढ़िया बन करो यह masturbation इंसान के दिमाग ने कवा आता है कि अब मेरे को अपना मुठ पजानी चाहिए जब वो कोई ऐसी चीज देखता है जिससे वो उत्तेजित हो जाए जब उसका खयाल आए अब तो तुमारा भाई ही लाके रहेगा तीसरी चीज भाई डाइट अच्छी करो आप जब वोक आउट अच्छा करोगे पौन देखना चोड़ दोगे डाइट अच्छी करोगे तो क्या होगा आप ओटोमेटिकली इसी से दूर चले जाओगे क्योंकि आप एक एडिक्शन से एक अच्छे लाइफस्टाइल की तरफ जा रहे हो ठीक है तो ये करना बंद करो चोथी चीज अगर आपको चुलूट रही है कि भाई अब तुम मुठ बजा के रहूंगा मैं ठीक है अब मिरेको बस कहीं ना कहीं जाके मुठ बजानी है क्या करो अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करो गाईज मैं गैरंटी देता हूँ कि जिस भी इनसान को एक ये चुलूटी पड़ी है ना कि अब मेरेको मास्टरबेशन करनी है थोड़ा सा टाइम अपनी फैमिली के साथ जाके बैटो थोड़ा सा पंदरा मिनिट ये जो ख्याल है ना आपका ये दूर हो जाएगा कि मैं पब मुठ बजानी है आप खुच सोच के देखो भार को इनसान मास्टरबेशन से एडिक्ट हो चुका है वो डेली तीन से चार बार मास्टरबेशन करता है उस लोग 5 बार भी करते है मेरे पस DM आते हैं भाई हम 5 बार हिलाते हैं एक दिन में कमेंट में बता आपकी दिन बार हिलाते हैं और सच बताना या ठीक है सच बताना सबको तो जिस इनसान को चुल उठेगी वो उस ताइम पर अपनी फैमिली के पास जाके बैठ जाएगा तो भाई उसकी चुल खतम हो जाएगी तो इसका फायदा क्या होगा वो अगर डेली तीन से चार से पांच बार मास्टरबेशन कर रहा था वो एक से दो पे भी आ जाएगा तो एटलीस उसका मास्टरबेशन की जो एडिक्शन है वो कंट्रोल में आ जाएगी दीरे दीरे करके भाई वो क्या करेगा अपने आपको डेली एक बार फिर गैप देके जब भी उसको सही लेगा बट एटलीस कंट्रोल करो एडिक्ट मत बनो भाई की मास्टरबेशन तो करना ही करना है ऐसे मत बनो और बाई जिन लोगों को लगता है की बाई उनमें बाई एकदम कमजोरी आ चुकी है उनकी स्पम काउंट कम हो रहा है उनकी एकदम सेक्स लाइफ में आगे जाके दिक्कत आ सकती है उनका टेस्टो स्टोन लेवल आप जिम करते हो बाई रिमनती सब कुछ खाके देख लेते हो अगर ये दिक्कत है दो हमेशा मैं बोलूंगा आप लोगों को बाई ये डोक्टर चोईस का PCT प्रो खाओ 60 गोलिया आती है आपको मेडिकल स्टोर पे सारी चीज़े मिल जाएगी अश्वगंदा, शीला, जीत, ट्राइबूलस अलग अलग तरह की चीज़े जिसका खर्चा अप्रॉक्सिमेटली आपका 2000 के आस पास बैटेगा हो डेली आपको कम से कम 25 गोलिया खानी पड़ेगी यह डॉक्टर चोईस का PCT प्रो मैंने हमेशा आप लोगों को बुला है जहां पर आपको इनवेस्ट करना चीज़े आपका टेस्टोस्रोन बढ़ाता है नेच्रूली आपकी सेक्स लाइफ अच्छी करता है अगर आपका इरेक्शन कमजोर है उसको ठीट करता है मसल बीट करने में हेल्प करता है क्योंकि जब आपका नेच्रूली टेस्टोस्रोन बढ़ेगा तो आपकी मसल बीट भी बढ़ी आओगी तो क्या करना है आपको वकाउट अच्छा करना है, डाइट अच्छी लेनी है अपने फैमिली के हाट टाइम स्मेंट करना है, पॉर्ण देखनी छोड़नी है, और डॉक्टर चोइस का PCT प्रो अपनी डाइट में एड करना है, सबसे बड़िया बात क्या है यारते को कभी से यूज करता रहा हूँ, एक बार यूज किया था, जस्ट विकोज मैंने रेटि सबसे बड़िया बात है, जब मैंने लेना साट करना तो एक तो इसके खुशबू, ठीक है, जो भी बंदाई से लेगा, सबसे पहली चीज उसे क्या अच्छी लगेगी, इसकी खुशबू, भाई, परसनली इतनी बड़िया खुशबू आते ने इससे, लगता है कि कुछ ख ठीक है, तो यह जो मस्टरवेशन की एडिक्शन एक्स को छोड़ के बड़िया डाइट लो, बड़िया वर्क आउट करो, पॉन देखना चोड़ो, फैमली के साथ टाइम स्पेंड करो, और यह डोक्टर चोइस का PCT प्रो एड करो, अब मैंने बाई इस डोक्टर चोइस के PCT प्रो के बारे में पहले भी वीडियो बनाई है, सबसे ज़ादा लोग मुझसे पूछते हैं, भाई से लेना कब है, बेस्ट टाइमिंग क्या है, सोने से पहले बाई, दो गोलिया ले लेना, 60 गोली समें आती है, 30 दिन की सप्लाई आपकी चलेगी, तो 30 दिन में आपको भाई फरक दिख जाएगा खुद में, अगर आप बढ़िया प्रोडक्त चाहते हो, तो आपको पैसा भी तो देना पड़ेगा, आप अगर बोलोगे भाई, 500, 600, 800, 900 रुपया करीज देंगे, इसमें क्वालेटी भी तो ऐसी होगी, तो भाई, क्या यार इतनी जरूरी जाओ, जब mentally fit हो जाओगे, अपने आपको physically fit करो, जाके जिम में दबा के workout करो, घर पे दबा के workout करो, यार सोचो ना, एडिक्ट अच्छी चीज़ों से हो ना, एडिक्ट हो, आपने को बढ़िया बोड़ी बनानी है, बैको भाई की हर वीडियो देखनी है, बैको भाई का बाई वीडियो अप्लोड करेगा, सबसे पहले आपको पता चलेगा, इंस्साग्राम पे फोलोगर देना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, रोईत्तित्री फिटनेस के नाम से एक एक अकाउंट है, लाइक कर दे वीडियो को, क्योंकि लाइक करोगे अपने बाई का चैनल, इसकी सपोर्ट होता रहेगा, उपर जाता रहेगा, पांच मिलियों जल्दी हो जाएंगे, तिल देन ओट पीस, गेंज.